नमस्कार, मैं vikram singh। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, वो है S-ब्लॉक तत्व। इसमें हम S-ब्लॉक तत्व क्या होते हैं इनका परिचय देखेंगे। आज की क्लास है परिचय S-ब्लॉक तत्व का। समूह के प्रथम तत्व का अपसामान्य गुण या व्यवहार क्या होता है और किस कारण से होता है, किस कारण से होता है, विकर्ण संबंध क्या है, इस कारण भी हमको पता लगाना है, इसकी उपलब्धता, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, और हम देखेंगे क्षार धातुओं का भौतिक गुण, क्षारीय धातुओं का भौतिक गुण, और लास्ट में देखेंगे क्विज। तो चलिए, यहां पर है परिचय। हम यानी कि S-ब्लॉक तत्व क्या होते हैं। अगर हम यहां पे बात करते हैं आवर्त सारणी में, तो S-ब्लॉक तत्व इन तत्वों को कहा जाता है। ये पहला वर्ग और दूसरा वर्ग के तत्व, प्रथम समूह, द्वितीय समूह। ये फर्स्ट ए भी लिखते हैं, इसको सेकंड ए भी लिखते हैं। लेकिन एक तत्व और है जो हीलियम है, वो एक्चुअली S-ब्लॉक तत्व ही है, पर चूंकि उनके गुणों में समानता इन अक्रिय गैसों के समान होती है, यानी कि हीलियम जो है अक्रिय गैस है, इसलिए वहां पर रखा गया है, जबकि ये है एक्चुअली क्या चीज है, ये S-ब्लॉक तत्व होता है। पर सवाल यह कि S-ब्लॉक तत्व किनको कहेंगे? उन तत्वों को कहा जाता है जिनके अंतिम इलेक्ट्रॉन एस कक्षक में भरते हैं, S-ब्लॉक तत्व होते हैं। जैसे अगर एग्जांपल ले लें, लिथियम। लिथियम का परमाणु क्रमांक है 3, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S one. देखो एस में भर रहा इलेक्ट्रॉन। सोडियम परमाणु क्रमांक 11, one S two, two S two, two P six, three S one, अंतिम इलेक्ट्रॉन एस में भर रहा है। बेरिलियम परमाणु क्रमांक 4, one S two, two S two, S में ही अंतिम इलेक्ट्रॉन भर रहा है। Magnesium 12, one S two, two S two, two P six, three S two, S में भर रहा है। तो आखिरी बार इलेक्ट्रॉन जब भरेगा एस कक्षक में, तो ऐसे तत्वों को S-ब्लॉक तत्व कहा जाएगा। इनके संयोजी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? संयोजी कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा N S one two two होता है, यानी 1 या 2। संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा एन एस वन टू। अब देखें कि S-ब्लॉक तत्वों में दो ग्रुप है आपके पास शामिल है। पहला हाइड्रोजन, ये जिसको पहले, पहला वाला वर्ग है, इसको कहा जाता है क्षारीय धातुएं।
अल्कलाई मेटल्स, और इसमें सेकंड को कहा जाता है क्षारीय मृदा धातुएं, क्षारीय मृदा धातुएं। तो ये इस तरह से दो वर्गों को हम पहचानते हैं। इसमें से ये हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़ करके सभी धातुएं हैं, यानी कि हाइड्रोजन और हीलियम धातु नहीं है, वो अधातु है, गैस के रूप में रहती हैं, लेकिन धातु का कोई गुण नहीं पाई जाती है। तो बाकी जो है यहां से ये सभी क्या है, धातुएं हैं, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. और आप सबको याद भी होगा इनके बारे में। परमाणु क्रमांक में डिफरेंस जो है देखें तो लिथियम से आगे बढ़ते हैं तो कितने का, आठ, आठ, अठारह, अठारह, बत्तीस का होता है। यानी कि अगर आपको लिथियम का पता है या बेरिलियम का पता है तो इनको प्लस करते जाइए, पहली बार आठ तो ग्यारह, फिर आठ गो तो उन्नीस, फिर अठारह प्लस करेंगे तो थर्टी सेवन, अठारह प्लस करेंगे तो फिफ्टी फाइव और अठ-, अ, बत्तीस प्लस करेंगे तो एटी सेवन। इस तरह से इसको कहते हैं मैजिक नंबर, आप जानते हैं जादुई संख्याएं। हम देखें समूह प्रथम ए तथा सेकंड ए, इन दोनों को आवर्त सारणी में हमने कहां रखा है, समूह एक और दो में रखा है इन तत्वों को, यानी कि दो तरह से हम लेते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। इनके बाह्य कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समूह एक के तत्वों का कितना होगा, एन एस वन, और सेकंड का होगा एन एस टू। तो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपने क्या लिखा है, ये लिखा है। इसका मतलब है प्रथम वाले जो ग्रुप है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, एन एस वन, और इसके वाले के लिए होगा एन एस टू। ये जो यहां पर एन की वैल्यू है वो क्या है, एन की वैल्यू है one two three four five six seven. अगर मैं किसी भी तत्व पर ऐसे मार्किंग कर दूं और उस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा बाहरी कोश का, तो आप बिल्कुल समझ लेंगे कि यहां पर लिखा है फाइव और यहां पर है एन एस टू, यानी कि एन की वैल्यू फाइव हुआ और एस टू हो गया इनके आखिरी कोश का। जैसे यहां पर मैं सोडियम की बात करूं तो थ्री एस वन होगा और आपको ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके दिखाया, देखो थ्री एस वन है, ऐसे ही। चलो, तो ये सारे तत्वों को हमने देखा, इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब कुछ बातों को ध्यान से रखिएगा दिमाग में, वो क्या चीज है। समूह एक के तत्वों में हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन है, किंतु ये अधातु तत्व है।
एवं इसकी विशिष्ट व्यवहार प्रदर्शित करती है, यानी कि यहाँ पर इसी विशिष्ट व्यवहार का मतलब यह हुआ कि ये अपने आप में अलग गुण रखता है। इस वर्ग के सारे धातु, सारे तत्व धातु होते हैं हाइड्रोजन को छोड़ करके। हाइड्रोजन अधातु होते हैं और हाइड्रोजन का गुण जो है इस वर्ग के तत्वों से मिलता है, प्रथम ए वर्ग के तत्वों से मिलता है, साथ में सत्रहवें ग्रुप के तत्वों के साथ भी इनके गुण मिलते हैं। इसी प्रकार शून्य समूह में रखे गए तत्व जो होते हैं हीलियम। हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वन एस टू, जबकि वो क्या चीज है, अक्रिय गैस है, जो सेकंड ए समूह के तत्वों के बाह्यतम को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास या कोश के समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका रहती है, किंतु इनकी जो व्यवहार है ये अधातु है तथा ये रासायनिक रूप से निष्क्रिय है, इसीलिए इनको रखा गया है क्षारीय मृदा धातु में न रख करके इनको अलग रखा गया है और उनको अक्रिय गैसों के साथ रखा गया है। और बात करते हैं S-ब्लॉक तत्व एवं पी ब्लॉक तत्व के संयुक्त रूप में सामान्य तत्व या प्रतिनिधि तत्व हम कहते हैं, याद रखिएगा। यानी हम S-ब्लॉक तत्वों को और पी ब्लॉक तत्वों को हम कौन सा तत्व मानते हैं, प्रतिनिधि तत्व मानते हैं। चलिए एक और मजेदार बात बता दें कि प्रथम समूह और द्वितीय समूह के अंतिम तत्व, जैसे प्रथम समूह में क्या सा आता है फ्रांशियम, और द्वितीय में कौन आता है, रे-, ये रेडियम। ये दोनों ही रेडियो एक्टिव होते हैं, रेडियोधर्मी होते हैं। रेडियोधर्मी मतलब इस तत्व से लगातार एक अदृश्य विकिरण निकलती रहती है। इनका नाभिकीय विखंडन होता, नाभिकीय रूप से नाभिक का, अ, डिसइंटीग्रेशन होता है, यानी कि एक तरह का विघटन होते रहता है और विक-, विकिरण निकलती रहती है, जिसको अल्फा बीटा गामा विकिरण कहते हैं। ये हमारी आंखों से नहीं दिखाई देती है, पर जो जिंक सल्फाइड है या फोटोग्राफिक प्लेट है या हमारे पास जो कैमरे हैं उनसे हम देख सकते हैं, सेंसिटिव कैमरे से इसको देख सकते हैं। तो ये है रेडियो एक्टिव तत्व। एक और बातें, इनकी संयोजकता एक संयोजी और दूसरे वर्ग के तत्वों की संयोजकता द्विसंयोजी होती है। हम एक बात और ध्यान रखें कि इन तत्वों का भौतिक और रासायनिक गुणों में नियमित क्रमिकता पाई जाती है, यानी कि अगर हम भौतिक गुणों की बात करें, परमाणु आकार की बात करें, आयनन विभव की बात करें, तो उप या आयनन आ, आ, क्या बोलते हैं ऊर्जा की बात करें, तो किसी भी ग्रुप में ऊपर से नीचे जाएंगे या तो एकदम रेगुलरली वो बढ़ेगा या घटेगा। कहीं कहीं पर थोड़ा अपवाद हो सकता है, लेकिन नॉर्मली कैसा होता है, ये गुण जो है क्रमिक रूप से परिवर्तित होती रहती है।
अब दूसरी बात पे तर चलें कि भाई एक बात याद रखिएगा, इस तत्व की जो क्रियाशीलता है बहुत अधिक होता है, ये सामान्यतः से मुक्त अवस्था में नहीं पाई जाती है। और दूसरी बात करें, क्षारी धातुएं और क्षारी मृद धातुओं का जो घनत्व होता है बहुत ही कम होता है, और इसी कारण से इन धातुओं को हल्की धातुएं कहते हैं। S-ब्लॉक तत्वों को क्या कहा जाता है? हल्की धातुएं कहते हैं, घनत्व कम होने के कारण। ये कुछ जानकारियां हैं जिसको आप अलग-अलग भी लिख सकते हो और मैंने एक स्टेप में दे दिए हैं। अब देखें कि भाई आप किसी भी वर्ग में जाएं, किसी भी ग्रुप में जाएं, समूह में जाएं, एक चीज देखने को आपको मिलेगा कि उस वर्ग के तत्वों का जो गुण होता है, अपने उस वर्ग के जो तत्व होते हैं यानी प्रथम तत्व होते हैं, उनका जो गुण होता है अपने नीचे वाले तत्वों से नहीं मिलता है। ये आप नॉर्मली आपने चप-, अ, क्या बोलते हैं तत्वों के क्लासिफिकेशन में भी पढ़े हैं। यानी किसी भी वर्ग में जो सबसे पहला तत्व होता है उनका जो गुण होता है नीचे आने वाले तत्वों से ना मिल करके वो उसके आगे वाले वर्ग यानी समूह के निचले वाले तत्व से यानी सेकंड तत्व से उनके गुणों में समानता पाई जाती है। तो ये गुणों में ना मिलना ये क्या है, क्यों नहीं मिलता है उनके गुणों के साथ? तो ये सिर्फ कारण अभी मैं बताऊंगा और ऐसे आगे जाकर के इस, इसके एग्जाम्पल के साथ भी मैं आपको समझाने वाला हूं। तो जैसे आप यहां पर आवर्त सारणी में जा रहे हो तो आवर्त सारणी में देखो ये पहला तत्व मान लेते हैं लिथियम को, क्योंकि हाइड्रोजन को हम मान तो इस वर्ग का है, लेकिन ये इस वर्ग का भी तत्व है हाइड्रोजन, और इस वर्ग के तत्व भी, भी है, यानी सत, कौन सा वर्ग, ये सत्रहवें वर्ग के तत्व भी माना जाता है। यानी कि इसकी स्थिति के बारे में आप जानकारी कर चुके हो आप लोग। तो यहां पर आप लिथियम की बात करें तो लिथियम का जो गुण है वो नीचे आने वाले तत्वों के गुणों से भिन्नता रखती है काफी गुणों में। ऐसे बेरिलियम अपने नीचे वाले तत्वों से काफी भिन्नता रखती है। इसी तरह से बोरॉन की भिन्नता भी देखने को मिलता है, कार्बन की भिन्नता भी देखने को मिलता है, नाइट्रोजन में भी मिलता है, इसी तरह से ऑक्सीजन में भी मिलता है। तो ये गुणों में भिन्नता मिलती है, अंतर मिलता है, यहाँ तक कि फ्लोरीन में भी मिलता है ये चीजें। तो ऐसा क्यों? तो क्यों के पीछे हम जाएंगे तो ये कारण है, कुछ कारण मैं यहां पर लिख रहा हूं। पहला, तत्व का परमाणु आकार जो होता है वो सबसे छोटा होता है। अपने वर्ग के तत्व, अपने वर्ग के अन्य तत्वों की तुलना में इस प्रथम तत्व का परमाणु आकार सबसे छोटा होता है।
इसलिए परमाणु आकार छोटा होने के कारण उनके गुण अलग होते हैं। दूसरी बात होगी इसकी, जब छोटा है परमाणु आकार तो विद्युत ऋणात्मकता कैसी होगी, बहुत ही उच्च होगी, ये दूसरा कारण है। तीसरा कारण है उच्च आयनन विभव, आयनन ऊर्जा जो है बहुत ही उच्च होगा, आकार छोटा होने से विद्युत ऋणात्मकता अधिक होगा, आयनन ऊर्जा बहुत ही अधिक होगा, और साथ में इस पर डी कक्षक नहीं पाई जाती, खाली डी कक्षक नहीं पाई जाती है, ये भी एक कारण है और इसी कारण से इसकी उच्च ध्रुवण क्षमता होता है, उच्च ध्रुवण क्षमता, और ध्रुवण क्षमता अधिक होने की वजह से भी ये होता है। आपने फजन्स का नियम पढ़े हैं तो आप जानते हो धातु का आकार बड़ा होगा तो आसानी से धनायन बनाएगा, ये छोटा है तो इसके आसानी से धनायन न बना करके वह उस इलेक्ट्रॉन को दान करने की इसमें कम क्षमता होती है, यानी कि इसकी ध्रुवण क्षमता उच्च होती है। ये कुछ कारण है जिसमें सबसे प्रमुख कारण आपके पास हुए है वह परमाणु आकार, छोटा परमाणु आकार, उच्च विद्युत ऋणात्मकता, उच्च आयनन ऊर्जा और उसके बाद है डी कक्षक का न पाया जाना। ये कुछ बातें हैं और यही सारी बातें मिलकर के हमारे पास आता है उच्च ध्रुवण क्षमता का पाया जाना। तो मैंने क्या कहा, सबसे पहली बात ये याद रहेगा तो ये सारी चीजों को भी याद रख पाओगे। तो इन कारणों की वजह से प्रथम वर्ग का प्रथम तत्व अपने अन्य तत्वों से, अपने वर्ग के, अपने समूह के सदस्य परमाणुओं से या तत्वों से उनके गुणों में भिन्नता पाई जाती है। अब देखते हैं, यहां पे देखें अगला है कि विकर्ण संबंध होता क्या है। बताएं विकर्ण संबंध होता क्या है। विकर्ण संबंध मतलब अपने पड़ोसी तत्वों से गुणों में समानता, लेकिन पड़ोसी कौन सी, जो विकर्णतः हो, यानी कि ऐसे। अब देखो अगर मैं समूह एक, समूह दो, समूह तीन, समूह है ना, ये तेरह चौदह, या इसको फर्स्ट ए ग्रुप, इसको सेकंड ए ग्रुप कहते हैं, इसको थर्ड ए ग्रुप कहते हैं, ये फोर ए ग्रुप कहलाता है। तो इसमें लिथियम सोडियम है, लिथियम सोडियम पोटेशियम रुबिडियम है, इसे बेरिलियम मैग्नीशियम इस तरह से है। हम ये देख रहे हैं कि द्वितीय आवर्त के तत्वों का तृतीय आवर्त के तत्वों के साथ इस तरह का विकर्ण संबंध होता है। मतलब लिथियम द्वितीय आवर्त का तत्व ये है लिथियम, तृतीय आवर्त के तत्व का अगले वर्ग, द्वितीय आवर्त के तत्व का तृतीय आवर्त के अगले वर्ग के तत्वों के साथ गुणों में समानता पाई जाती है। इसको कहते हैं विकर्ण संबंध। परिभाषा लिखा हुआ है, आवर्त सारणी के द्वितीय आवर्त के कुछ तत्व तृतीय आवर्त के अगले वर्ग या अगले समूह के अगले समूह के तत्वों से के तत्वों से गुणों में समानता रखते हैं, इसे कहते हैं विकर्ण संबंध। इसे क्या कहते हैं हम लोग? विकर्ण संबंध कहते हैं। तो विकर्ण संबंध क्या हुआ? द्वितीय आवर्त के तत्व का तृतीय आवर्त के अगले वर्ग के तत्व के साथ गुणों में समानता, यानी विकर्णतः समानता, तिरछे रूप में समानता, इन दोनों के गुणों में समानता पाई जाती है। इसी तरह से इस तत्व का एल्यूमिनियम के साथ समानता है, बेरिलियम का सिलिकॉन के साथ समानता है। इसी तरह से कार्बन का अगले वर्ग में कौन आएगा? पंद्रहवां नाइट्रोजन, फास्फोरस। फास्फोरस से थोड़ी बहुत समानता होगी, लेकिन ये मुख्य समानताओं को आप देखते हुए चलें। हमारा कोर्स कहां से कहां तक है आपको पता होना चाहिए कि इस S-ब्लॉक तत्व पढ़ रहे हो तो S-ब्लॉक तत्व से हम रिलेट बात करेंगे तो इनका इनके साथ, इनका इनके साथ हम पढ़ेंगे। अब बात करते हैं विकर्ण संबंध के मुख्य कारण क्या होते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इसका परमाणु या आयनिक त्रिज्या, यानी आप अगर जानते हो कि वर्ग में नीचे की ओर जब जाते हो तो परमाणु आकार बढ़ते जाता है, इसी तरह से बाएं से दाएं जाते हो तो परमाणु आकार घट जाती है, फिर वो नीचे आता है तो परमाणु आकार बढ़ने लगता है, इस तरह से। अब यहां से साइड में जाओ तो परमाणु आकार छोटा है देखो, लेकिन ऊपर से नीचे जाओ तो बड़ा होते जा रहा है। लेकिन अगर आप इन इस आकार को और इस आकार के साथ तुलना करोगे तो लगभग परमाणु आकार बराबर होगा। तो ये सबसे बड़ा कारण होता है कि परमाणु आकार का लगभग बराबर हो जाना, और ये उनके गुणों में काफी समानताएं ला देता है। ऐसा होने पर क्या हुआ, विद्युत ऋणात्मकता भी इसी कारण से लगभग समान होगी, धन विद्युतीय लक्षण भी लगभग इसी तरह कारण से समान होगी, और इसी कारण से इसकी ध्वरण क्षमता भी लगभग समान होती है। ये पूरा कारण लगभग एकदम एक्यूरेट नहीं बोला जा सकता ना, ध्यान रखें, लगभग समान, क्योंकि गुणों में भी लगभग समानता होती है, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट पूरी समानता होगी। हाँ, ये ध्यान रखा करिए। तो परमाणु आकार, विद्युत ऋणात्मकता, धनात्मक, विद्युत धनात्मक गुण और या विद्युत ऋणात्मकता, ये और लगभग समान ध्रुवण क्षमता, ये सारी चीजें लगभग रूप से समान होता है। इसी कारण से विकर्ण संबंध आ जाता है। किनके किनके भी समान, विकर्ण तत्वों का गुणों में समानता होने की वजह से। और इनके कौन कौन से गुणों में समानता होगा हम आगे जाके पढ़ेंगे। लिथियम का मैग्नीशियम के साथ गुणों में समानता, बेरिलियम के एल्यूमिनियम के साथ, इसी तरह से बोरॉन का सिलिकॉन के साथ। ये हमारे कोर्स है, इनको हम लोग आगे जाकर के पढ़ने वाले हैं।
अब देखें, समूह एक या समूह एक या वन ए क्षार धातुएं, अल्कलाई मेटल्स। तो समूह एक के तत्वों में कौन-कौन से तत्व आते हैं? Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. सभी धात्विक प्रकृति के होते हैं, यानी कि सभी धातु होते हैं, जिसमें ये फ्रांशियम जो है रेडियो एक्टिव तत्व है। ये सामूहिक रूप से इनको क्षार धातुएं कहते हैं, यानी क्षारीय धातुएं कहते हैं, क्योंकि इनको जब जल में मिलाते हैं तो विलय होकर के उनसे क्रिया करके प्रबल क्षारीय हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। मैं एक एग्जांपल ले लूं, सोडियम को पानी में अगर आपने मिलाया तो इनके साथ रिएक्शन करेगा और ये OH रख लेगा, NaOH, और ये हाइड्रोजन गैस मुक्त कर देगा। तो मैं ट्वाइस के रूप में लिख देता हूं, ये लीजिए। तो ये है प्रबल क्षार। तो ऐसे ही सभी इसी तरह से रिएक्शन करते हैं। लिथियम धीमी गति से करती, सोडियम उच्च गति से करती, और इस तरह से पोटेशियम उससे भी हाई, अ, स्पीड से करती, और आगे नीचे की क्रियाशीलता बहुत ही ज्यादा होता है। उपलब्धता, अब यहां पर बेटा आपकी याद करने की क्षमता और याद करने पर डिपेंड करता है कि किन चीजों को याद रखना चाहते हैं किन को नहीं रखना चाहते हैं। यहां पर कोई लॉजिक काम नहीं करेगा, सिर्फ आपकी याद करने का मन ही याद, यानी आपकी मेहनत चाहिए आपकी यहाँ पर याद रखने की। तो यहां पर देखिएगा, क्षार धातुएं अपनी उच्च क्रियाशीलता के कारण प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाई जाती है। क्षारीय धातुओं को कभी भी आप मुक्त अवस्था में नहीं प्राप्त कर सकते हो। ये हमेशा किसमें प्राप्त होगी? ये कोई ना कोई यौगिक के रूप में ही प्राप्त होगा। किंतु ये किस रूप में पाया जाता है? ऑक्साइड के रूप में पाई जाती है, हैलाइड, नाइट्रेट, सिलिकेट, बोरेट आदि के रूप में पाया जाता है। अब मैं सोडियम धातु या पोटेशियम धातु की बात करूं, सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, ये प्रकृति में कितने, आ, मात्रा में पाई जाती है अगर मृदा में देखा जाए या मिट्टी में देखा जाए तो। तो यहां पर ये लाइनें जरूर लिखा हुआ है कि सोडियम का स्थान जो है वो सातवां है। इसी तरह से पोटेशियम जो है आठवां स्थान रखती है प्रकृति में। इसी तरह से आपके पास लिथियम है जो पैंतीसवां स्थान रखती है। तो इस तरह से है। दूसरी बात है, सोडियम को देखिए, समुद्री जल में सोडियम है, पोटेशियम है, इनके लवण मिलते हैं आपको। लिथियम का मुख्य अयस्क जो है स्पोडेमीन है, L I A L S I O three twice है, और लेपिडोलाइट है L I two A L two S I O three thrice F O H twice. इस तरह से बहुत सारी चीजें जो हैं हमको ये नाम याद रखना है। लिथियम का ये दो अयस्क है, इसे सोडियम के जो मुख्य अयस्क है, मुख्य जो स्रोत है वो क्या बोलते हैं, रॉक सॉल्ट है। रॉक सॉल्ट यानी सोडियम क्लोराइड का, आ, सोडियम क्लोराइड जो है रॉक सॉल्ट के रूप में, यानी देखो दो तीन बातें हैं। एक ऐसी भी जगह है जहां पर सोडियम क्लोराइड पूरे बिछे हुए हैं, ठीक है, वहां से आपको मिलेंगे, समुद्र के इसके नमक के पहाड़ भी हैं, तो ये वहां से जो रॉक है, मिट्टी है या चट्टानों के रूप में मिल रहे हैं, तो ये है सोडियम। दूसरी बात है कि समुद्र का जो पानी होता है उसमें काफी मात्रा में NaCl होता है, तो अधिकांश जो सोडियम क्लोराइड प्राप्त की जाती है वो समुद्र के पानी से प्राप्त की जाती है। यह महत्वपूर्ण खनिजों, देखो अब मैं आपको बता दूं बोरेक्स, बोरेक्स का फॉर्मूला क्या है, N A two B four O seven, N A two B four O seven के रूप में पाई जाती है। इसमें पानी होता है ten H two O, hydrated रहता है। तो ये बोरेक्स का फॉर्मूला है, इसको सुहागा भी कहते हैं ना, बोरेक्स कहते हैं, बोरेक्स को हिंदी में कहते हैं सुहागा, ये सुहागा है। हर किसी का सीधा सरल नाम नहीं बता सकते ना, साधारण नाम। चिली सॉल्ट पीटर N A N O three होता है, जबकि सॉल्ट पीटर होता है के एन ओ थ्री, ध्यान रखिएगा। Chilli saltpetre sodium nitrate और सॉल्ट पीटर होता है पोटेशियम नाइट्रेट। ये कुछ चीजें हैं। Cryolite N A three A L F six, soda feldspar, मतलब आपको मैं यहां पर यह बता रहा हूं, ये लिस्ट है। कार्नेलाइट का फॉर्मूला ये है कि K C L M G C L two six H two O. तो क्या बता रहा हूं मैं आपको, यहां पर कोई सिखाने और समझाने वाली बात नहीं आ रही। यहां पर ये लिस्ट है, इस लिस्ट को कॉपी में लिखो, याद रखो। कल के डेट में पूछा जा सकता है कि फेल्सपार का फॉर्मूला कौन सा है, लेपिडोलाइट का फॉर्मूला कौन सा है, सिर्फ पहचानना है आपको, तो भाई याद तो रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखिए। बोरेक्स का फॉर्मूला क्या है, ये भी एक फॉर्मूला, ये चीजों को याद रखना पड़ेगा। तो ये इस तरह से आप एक बार इसे नोट कर लीजिए। अब देखें आगे कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, आपको मैंने बता दिया इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में आखिरी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या आएगा, एन एस वन आएगा इस ग्रुप के तत्वों का। अब लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन है तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S one, eleven का क्या होगा, सोडियम का इलेवन है तो one S two, two S two, two P six, three S one, इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। तो ये आपकी प्रैक्टिस है, आप समझते हैं, इनको आप बना सकते हैं, आप इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। आप बाउ का आप ग्राफ बना लीजिए, अवभाव का सिद्धांत देख लीजिए और उसके बेस पर आप बना लीजिए। बिल्कुल कहीं पर कोई अपवाद नहीं आने वाला, बिल्कुल नॉर्मल है, कोई टेंशन नहीं। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। क्षार धातुओं के परमाणुक एवं भौतिक गुण। क्षार धातुओं के प-, एक तरह से भौतिक गुण के बारे में बात करते हैं। यहां पर कुछ बातों पे ध्यान दें। आप अगर इसके डेटा देखें ध्यान से तो एक क्रमिक रूप से परिवर्तन देखने को मिलेगा। परमाणु त्रिज्या, हमने कहा इस वर्ग के तत्वों का, इस वर्ग में तत्वों पे जाएंगे तो ऊपर से नीचे जाएंगे तो लगातार परमाणु आकार बढ़ते जाती है, कहीं पर कोई अपवाद नहीं है। यहां पर देखिए, ये देखिए कितना है 152, ये बड़ा है 186, 227 और बड़ा हो गया, 248 और बड़ा हो गया, ये और बड़ा हो गया और ये बड़ा हो गया। तो आप अपन देख रहे हो कि परमाणु आकार जो है वो बड़ा होते जा रहा है। परमाणु आकार की तुलना में आयनिक आकार, ये परमाणु आकार Na का आकार हुआ मान लेते हैं, तो यहां पर, आ, यहां पर लिखा हुआ है, ये मैं यहां पर M लिख देता हूं, तो यहां पर M प्लस का आकार होगा, यानी लिथियम का आकार होगा, तो ये लिथियम प्लस का आकार है। मतलब एक इलेक्ट्रॉन जब खो देता है तो इतना छोटा हो जाता है ये। सोडियम भी इतना छोटा हो जाता है। तो ये भी अगर हम Li प्लस, Na प्लस या इसकी बात करें तो इनका आकार भी रेगुलरली बढ़ ही रहा है। लेकिन अगर क्वथनांक की बात करते हैं तो आप क्वथनांक में क्या देख रहे हो, देखो 1620 है, ये 1154 है, 1620 है और ये 1154 है। फिर ये देखिए आप यहां पर तो 1600 से 11 में, 11 से 10 में चला गया, 10 से 961 में चला गया। यानी आप यहां पर क्या देख रहे हो, इसका जो क्वथनांक है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट है, वो आप देख रहे हो कि बॉइलिंग पॉइंट धीरे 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 कम होती जा रही है, लेकिन यहां पर आने पर थोड़ा सा बढ़ जाता है। इनका अवेलेबल नहीं है यहां पे, ये एक अपवाद देखने को मिलेगा। ऐसे ही एक और अपवाद देखने को मिलेगा इसके घनत्व पर। यहां से इस जगह पे जाते हैं तो घनत्व बढ़ता है, फिर इसके बाद आप देखो फिर ये घनत्व कम हो जाता है, फिर बढ़ने लगता है। यानी नीचे की ओर जाने पर घनत्व तो बढ़ता है रेगुलर अगर देखा जाए, लेकिन एक जगह पोटेशियम पर जाने पर घनत्व थोड़ा कम हो जाता है। तो ये कुछ जगहों पर आपके एक क्वेश्चन बनते हैं, तो इसका कारण क्या है हम इन पे थोड़ा ध्यान रखेंगे। बाकी चीजें रेगुलरली चेंज हो रही है जैसे होना है। ज्वाला रंग क्या है, इन सबको मैं स्पेशली आपको बताते जा रहा हूं, आप देखते जाइएगा। चलो, हम भौतिक गुण देखेंगे कि भौतिक गुणों में कौन-कौन से गुणों को हम देखने वाले हैं। भौतिक अवस्था, परमाणु त्रिज्या, आयनिक त्रिज्या, आयनन ऊर्जा, घनत्व, गलनांक एवं क्वथनांक। विद्युत धनात्मकता, धात्विक गुण, विद्युत ऋणात्मकता, चालकता, ऑक्सीकरण अवस्था, अपचायक गुण, जलयोजन ऊर्जा, ज्वाला में रंग और प्रकाश विद्युत प्रभाव। इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसलिए मैं शॉर्ट में यहाँ पर बता करके फिर डिटेल करूंगा तो लंबा टाइम जाएगा, इसलिए हम इनको डिटेल में अब पढ़ते हैं। भौतिक अवस्था, सीधी सी बात आप समझो कि ये जो धातु होता है, ये जो तत्व होता है इस वर्ग का, हाइड्रोजन को छोड़ दिया ना, क्योंकि इसलिए हमने हाइड्रोजन को अलग से पढ़ा है। तो हमने lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium यानी कि क्षारीय धातुओं के बारे में बात कर रहे हैं। तो क्षारीय धातुएं ठोस अवस्था में होती हैं, ये याद हमें रखिएगा, ठोस अवस्था में होती हैं। अब ठोस अवस्था में है ये बात तो ठीक है, लेकिन एक ऐसी धातु है ये बहुत ही मृदु या नरम धातु है, इसको चाकू से आराम से काटा जा सकता है, ऐसे हाथ से दबाओगे तो दब भी जाती है, ठीक है। तो क्षार धातु ताजा कटा हुआ अगर इसको उसका पार्ट देखा जाए, जिस जगह को आप काटते हो ब्लेड से, यानी वो रेजर ब्लेड होता है ना, उस ब्लेड से अगर काटते हो तो वो जिस हिस्सा में काटे हो वो हिस्सा एकदम चांदी की तरह सफेद चमकदार दिखाई देता है। लिथियम कठोरतम धातु है, इस ग्रुप में आएंगे तो कठोरतम धातु लिथियम है, और समूह में ऊपर से नीचे जाने पर यह कठोरता घटती जाती है। ये कुछ बातें याद रखिएगा, ठोस है परंतु लिथियम से नीचे जाते हैं तो वो कठोरता घटती जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि धात्विक बंध की शक्ति जो होती है वो घटती जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि आयनन ऊर्जा का मान यहां पर घटती जाती है। देखिए ये बात याद रखिएगा, थोड़ा सा गड़बड़ होता है कभी, क्योंकि अक्सर ये होता है किसी भी वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं तो घनत्व तो बढ़ता है, और सबसे बड़ी चीज तो होता है कि उसकी कठोरता जो है वो बढ़ती जाती है। लेकिन इसमें आपको देखने को मिल रहा है कि कठोरता जो है घटती हुई नजर आ रही है। ये बात हमेशा ध्यान रखिए, ये थोड़ा सा आपके लिए स्पेशल है। फिर बात होता है परमाणु त्रिज्या। आप सब जानते हो कि ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु आकार बढ़ते जाता है, कारण नए कोश आने लगते हैं, तो कोशों की संख्या बढ़ने के कारण परमाणु आकार बढ़ता है। आपने इस बात पे आपको ध्यान देना है कि हमने जो अभी पढ़ेंगे वो है, हमने तत्वों का वर्गीकरण और आवर्तिता पढ़े हैं, उन्हीं चीजों का यहां पर यूज करना है। स्पेशल कुछ होगा तो जो अपवादिक बातें हैं उनके बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पर कोई बहुत बड़ा स्पेशल पॉइंट्स के तरफ हम नहीं जाने वाले, और ऐसे ही पढ़ाई होती है, जैसे ग्रुप नंबर वन का पढ़े तो ग्रुप नंबर टू का भी ऐसे पढ़ा जाएगा। तो ग्रुप नंबर वन को मैं आपको ठीक से पढ़ा देता हूं तो ग्रुप नंबर टू आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, आप उसको अपने लेवल पे भी पढ़ सकते हो।
इसी कारण से सबसे पहले आपको जो पढ़ाया गया है आवर्तित, आवर्ती गुण या आवर्तता पढ़ाई गई है तत्वों के वर्गीकरण वाले चैप्टर में से, तो आपने वहां पर सीखा इन चीजों को, तो उन चीजों का यूज यहां पे करोगे पूरा पूरा, यानी यहां पर नया रूप से पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप ऐसे बोलोगे नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे आप। तो आप ये समझो कि जो वहां पर पढ़े थे, जैसे किसी वर्ग में ऊपर से नीचे जाते परमाणु आकार बढ़ता कि घटता है, मैं आपसे पूछना चाहूंगा तो आप क्या बोलोगे सर, नी-, ऊपर से नीचे जाएंगे तो परमाणु आकार बढ़ता है, यानी कि ऊपर वाला तत्व छोटा, नीचे वाला बड़ा और बड़ा और बड़ा। क्यों भाई, क्यों, कारण क्या है? क्योंकि नए कोशों का जन्म होता है, नया कोश आने लगता है, कोशों की संख्या बढ़ने लगती है ऊपर से नीचे। लिथियम में दो कोश है तो, अ, सोडियम में तीन कोश है, कोश यानी ऊर्जा स्तर है। फिर इसी तरह से पोटेशियम में चार ऊर्जा स्तर है। तो ये आप सबको पता है, यानी कोशों की संख्या बढ़ने के कारण आकार बढ़ते जाता है। फिर बात आता है आयनिक त्रिज्याएं। आयनिक त्रिज्याएं वैसे ही, अब इस बात पे ध्यान दें कि सोडियम ये है और आप जाते हो आगे सोडियम प्लस और ये इलेक्ट्रॉन दान कर दिया, तो अगर आकार की बात करूं या त्रिज्या की बात करूं तो किसकी त्रिज्या ज्यादा होगी, Na और Na प्लस। सीधी सी बात है, सोडियम की तुलना में सोडियम आयन की त्रिज्या कम होगी। क्यों? क्योंकि ऐसा होने पर इलेक्ट्रॉन दान करने पर अब इसके नाभिकीय आकर्षण जितने इलेक्ट्रॉन बचे हैं उस पर ज्यादा पड़ने लगता है और इस तरह से उनके आकर्षण बढ़ जाती है और वो परमाणु आकार कम हो जाता है। एक कारण। दूसरा कारण है, एक इलेक्ट्रॉन अगर निकल गया तो अंतिम कोश कम हो गए, तो एक तो कोश कम हो जाता है इस वजह से, और दूसरा इनका नाभिकीय आकर्षण बढ़ जाता है इस कारण से। दो कारणों से इनका परमाणु आकार कम हो जाता है। अब आयन बन चुका है तो अब यहां पर बात करते हैं Na प्लस है, Li प्लस है, पोटेशियम प्लस है, तो इनके जो त्रिज्याएं होती है नीचे जाओगे तो क्रमशः बढ़ने लगता है, यानी कि आयनिक त्रिज्या नीचे जाने पर बढ़ता है। याद रखें, क्षार धातु परमाणु की अपेक्षा उसके धन आयन का परमाणु आकार छोटा होता है या उनका धन आयन का आकार छोटा होता है। मैंने कारण बता दिए हैं और उसका रीजन आपके पास है। अब चलते हैं आगे। यहां पर देखें आयनन ऊर्जा या आयनन एंथैल्पी। तो आयनन ऊर्जा या आयनन एंथैल्पी होता क्या है? किसी भी परमाणु के अंतिम ऊर्जा स्तर से, जिसको संयोजी इलेक्ट्रॉन कह सकते हैं या संयोजी कोश कह सकते हैं, किसी परमाणु के अंतिम ऊर्जा स्तर से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए लगने वाली आवश्यक ऊर्जा आयनन ऊर्जा कहलाती है।
अब आयनन ऊर्जा का मान समझ में आ गया क्या है। अब ये बताओ, ऊपर से नीचे आओगे lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, तो परमाणु आकार बढ़ रहा है, नाभिक से दूरी बढ़ रही है, सो क्या होगा, आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाला जा सकता है। तो ऊपर वाले तत्व की तुलना में नीचे वाले तत्व की आयनन ऊर्जा लगातार क्या होने लगेगी, घटने लगेगी। कारण, कारण तो एक ही है कि परमाणु आकार का बढ़ना, नाभिक से अंतिम कोश के बीच की दूरी बढ़ती है तो आकर्षण बल, नाभिक का अंतिम कोश के इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला आकर्षण बल धीरे-धीरे कम होने लगता है और इस तरह से आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाला जा सकता है, तो आयनन ऊर्जा कम लगेगा। अब दूसरी काम भी है कि जब परमाणु आकार बढ़ता है तो आंतरिक कोशों में इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति आती है। आंतरिक कोशों में इलेक्ट्रॉन की उपस्थित होना एक परिरक्षण प्रभाव डालता है, स्क्रीनिंग प्रभाव डालता है, जिसकी वजह से भी आयनन ऊर्जा का मान कम होता है, जिसको कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण भी कह सकते हैं। इस कारण से भी इलेक्ट्रॉन आसानी से रिलीज हो सकती है। तो परमा-, बड़े परमाणुओं में ये दो घटनाएं हो रही हैं, आकार बड़ा है, कोशों की संख्या ज्यादा है, नाभिक से दूरी ज्यादा है, इसलिए आयनन ऊर्जा कम होती जाएगी। बड़े, अ, तत्वों में यह भी हुआ कि आंतरिक कोशों के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो परिरक्षण प्रभाव डालते हैं, शील्डिंग इफेक्ट करती हैं, जिसको स्क्रीनिंग इफेक्ट भी कहते हैं, ये आने, आने की वजह से भी इसकी आयनन ऊर्जा कम होती है। तो इस तरह से आयनन ऊर्जा धीरे-धीरे कम होने लगता है। मैं सारी चीजों को आपके लिए स्पेशल लिख दिया हूं, आप उसको नोट कर सकते हैं। रीजन यहां पे आपके पास आ गया। तो इस तरह से ऊपर से नीचे जाने पर आयनन ऊर्जा धीरे-धीरे कम होती जा रही है। घनत्व, बड़े आकार के कारण क्षार धातुओं का घनत्व अन्य धातुओं की तुलना में कम होता है। अगर हम आवर्त में देखें तो आवर्त में धीरे-धीरे आकार छोटा होते जा रहा है, आपको पता है। तो इन्होंने कहा अगर कोई ठोस पदार्थ है तो इसकी जो घ-, आकार होने, बड़े आकार होने की वजह से इसका घनत्व जो है वो कम है, परमाणु का आकार बड़ा होगा, सो इनके जो क्लोज पैकिंग है वो कम होगा। तो क्लोज पैकिंग कम होने की वजह से इसका घनत्व कम होगा। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, यानी नीचे जाने पर लिथियम से सीजियम तक इनका क्या हुआ, घनत्व बढ़ता है। इनका घनत्व क्या हुआ, बढ़ता है। ध्यान रखिएगा, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम तो जल से भी हल्के होते हैं। इस तरह से नीचे जाने पर घनत्व बढ़ते जाता है, क्योंकि समूह में नीचे जाने पर समूह क्या लिखे, परमाणु आकार, परमाणु भार दोनों में ही वृद्धि होती है। यहां पर इस बात पे ध्यान देंगे, परमाणु आकार और परमाणु भार, परमाणु भार बटा परमाणु आकार यानी कि घनत्व हुआ। तो अगर घनत्व की बात करें परमाणु इसके, तो जिस, जिस लेवल में उसका आकार बढ़ेगा उसकी तुलना में थोड़ा द्रव्यमान बढ़ जाता है, जिसकी वजह से थोड़ी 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 मात्रा में देखें तो पर इसका घनत्व जो है वो बढ़ने लगता है। सीधा समय कहानी बोलूंगा, परमाणु इन तत्वों का नीचे जाने पर घनत्व बढ़ता है। नॉर्मली सभी जगह पे ऐसा देखने को मिलता है। गलनांक एवं क्वथनांक, गलनांक एवं क्वथनांक ऊपर से नीचे जाने पर घटता है, नी-, ऊपर से नीचे जाने पर घटता है। अब यहां पर ध्यान रखें, क्षारीय धातुओं के कम गलनांक व क्वथनांक क्रिस्टल जालक में उनके परमाणुओं द्वारा दुर्बल धात्विक बंध बनने के कारण होता है। इनका कम गलनांक या कम क्वथनांक होने का कारण क्या है? उन परमाणुओं के बीच में दुर्बल धात्विक बंध होने के कारण होता है। क्या कारण होता है? दुर्बल धात्विक बंध। धात्विक बंध प्रबल नहीं होता, दुर्बल होता है, इस कारण से होता है। ध्यान रखिए, मैं बहुत हल्के मिजाज से पढ़ा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में पूरी बातें जाए, है ना। हम हो हल्ला करके तो पढ़ सकते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें मिसिंग हो जाती हैं। चलो ठीक है। इसके बाह्य कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है बेटा, परमाणु आकार के कारण संभव होता है, यानी कि यहां पर बोला गया अंतिम कोश में जो एक इलेक्ट्रॉन होता है, संयोजी कोश में एक इलेक्ट्रॉन तथा बड़े परमाणु आकार के कारण ऐसा होता है कि धात्विक बंध जो है वो कम होने की वजह से होता है। तो गलनांक क्वथनांक जो होता है नीचे की ओर जाने पर घटती जाती है। फिर बात करते हैं धात्विक बंध की शक्ति या प्रबलता नीचे की ओर जाने पर धातु परमाणु में बढ़ते हुए आकार के कारण घटती है। आकार बड़ा हो जाता है जिसकी वजह से इसके गलनांक और क्वथनांक में थोड़ी बहुत कम आ, कमी आने लगता है, इस कारण से ऐसा होता है। तो धात्विक बंध की प्रबलता नीचे जाने पर घटने की वजह से ऐसा होता है। ये कुछ बातों को आप थोड़ा रिलैक्स होकर के भी समझने की कोशिश करना। विद्युत धनात्मकता के बारे में आप जानते हो, धात्विक लक्षण के बारे में जानते हैं। विद्युत धनात्मकता मतलब विद, आ, किसी तत्व के द्वारा, किसी परमाणु के द्वारा आसानी से इलेक्ट्रॉन मुक्त कर देना, परमाणु के द्वारा इलेक्ट्रॉन आसानी से मुक्त कर देना, उसकी विद्युत धनात्मकता कहलाती है। तो विद्युत धनात्मकता। अब दूसरी बात होगी धात्विक लक्षण। जो तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन दान, भाई एक सिंपल से परिभाषा में बात करते हैं, धातु क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन, जो तत्व इलेक्ट्रॉन दान करता है वो धातु है। इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता उसकी धनात्मकता कहलाती है, विद्युत धनात्मकता कहलाती है। दोनों बातें क्लियर है? विद्युत धनात्मकता, इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति।
इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति। और धात्विक गुण, इलेक्ट्रॉन दान करना, जो तत्व इलेक्ट्रॉन दान करता है वो धात्विक गुण प्रदर्शित करता है, यानी कि धात्विक गुण मतलब होता है इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता। ये भी एक बात हुई, दोनों लगभग एक ही बात हुई। अब धात्विक गुण का मतलब होता है ये जिन तत्वों में इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता है वो एक गुण रखता है, विद्युत चालकता का, धात्विक चमक का, धात्विक खनक का, तन्यता का, आघात वर्धनीयता का, यानी धातु के सारे गुण रखते हैं जिसमें क्या हो, इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता हो। यह बात यहां पर देखने को मिलता है। लेकिन जो तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता रखती है वो अधात्विक गुण रखता है, आपको यह भी पता है। सो यहां पर हम बात कर रहे हैं धनायन बनाने की प्रवृत्ति, प्रबल प्रवृत्ति होती है, यानी इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति होती है, इलेक्ट्रॉन दान करने की, यानी कि इसमें धातु गुण होते हैं। अब ऊपर से नीचे जाएंगे तो परमाणु आकार बढ़ते जाता है, जिसके कारण उसके धात्विक गुण और विद्युत धनात्मकता का गुण भी बढ़ती जाती है। लिथियम से सोडियम अधिक धात्विक गुण माना जाएगा, मतलब प्रबलता, धात्विक प्रबलता सबसे ज्यादा किस माना जाएगा, सीजियम को माना जाएगा। अब फ्रांशियम को अगर रेडियो एक्टिव एलिमेंट से का अध्ययन अलग जगह करना चाहते हैं तो सीजियम हुआ, और अगर यहीं पे करना चाहते हैं तो फ्रांशियम हो गया, फ्रांशियम। तो यहां पर ध्यान रखिएगा, नीचे की ओर जाएंगे तो धात्विक गुणों में वृद्धि होती है, विद्युत धनात्मकता में वृद्धि होती है, यानी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता में वृद्धि होती है। अब देखें विद्युत ऋणात्मकता की बात करें तो ऊपर से नीचे जाएंगे तो परमाणु आकार बढ़ते जाता है, तो इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता कम होगी, सॉरी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता बढ़ती जाएगी। नीचे जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता बढ़ती जाएगी, परंतु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता खोती जाएगी, यानी वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता बिल्कुल कम होते जाएगा। तो ऊपर वाले तत्वों की तो विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, लेकिन नीचे वाले तत्वों की बहुत कम, यानी विद्युत ऋणात्मकता में कमी आती जाएगी नीचे जाएंगे तो। चलिए, चालकता, चूंकि ये धातु है, अंतिम कोश के इलेक्ट्रॉन गतिशील है, इसलिए ये बहुत अच्छे चालक होते हैं। क्षार धातुएं ऊष्मा तथा विद्युत के अच्छे चालक होते हैं। धातुओं की विशेष विशेषताएं होती हैं। तो ऊपर से नीचे जाने पर इनके जो विद्युत चालकता है ये बढ़ती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन आसानी से रिलीज हो जाता है ना, तो यही एक बात होता है। और दूसरी बात ध्यान रखें, क्योंकि देखो लिखा है ये नीचे जाने पर संयोजी इलेक्ट्रॉन का बंधन अधिक दुर्बल होते जाता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता बढ़ती जाती है।
यानी चालकता बढ़ती जाती है। ऑक्सीकरण अवस्था, इस वर्ग के तत्वों की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस वन होगा। आसानी से एक इलेक्ट्रॉन दान करके धनायन बनाती है, क्योंकि अंतिम कोश में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। लिथियम की बात करें तो भाई चलो परमाणु क्रमांक तीन है तो दो एक हुआ, सोडियम परमाणु क्रमांक ग्यारह है तो दो आठ एक हुआ, तो एक ही इलेक्ट्रॉन दान करना है ना, तो आसानी से इलेक्ट्रॉन दान करके क्या बना सकता है, एक ऑक्सीकरण, मतलब क्या बना लेगा वो, एक ऑक्सीडेशन नंबर वाला आयन बनाएगा। तो इसकी ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, एक। अपचायक गुण, अपचायक गुण ये भी विद्युत धनात्मकता जैसी वाली बात हो गई। जो तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन दान करता है वो प्रबल अपचायक होता है, यानी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता उसके अपचायक गुणों को बढ़ाती है। तो देखें, अपचायक क्षमता किसी तत्व या परमाणु द्वारा इलेक्ट्रॉन देने या त्यागने की प्रवृत्ति को अपचायक गुण कहते हैं या अपचायक क्षमता कहते हैं। अब आप जानते हो इस तत्व के अंतिम कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, इसको इजीली वो डोनेट कर सकता है, दान कर सकता है, यानी कि इसकी अपचायक क्षमता उच्च है। तो इस तरह से क्षार धातुओं में आयनन एंथैल्पी कम होता है, यानी आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है, कम ऊर्जा लेकर के भी इलेक्ट्रॉन दान कर सकता है, यानी कि इसकी अपचायक क्षमता अधिक है। इस तरह से सरलता से इलेक्ट्रॉन त्याग करने की प्रबल प्रवृत्ति पाई जाती है, इसलिए ये प्रबल अपचायक होते हैं। ये प्रबल अपचायक है और इस तरह से ऊपर से नीचे जाने पर इसकी अपचायक क्षमता बढ़ती जाती है। यहां पर ध्यान रखिएगा, क्षार ऊपर से नीचे जाने पर अपचायक क्षमता बढ़ती है, मतलब सोडियम से ज्यादा पोटेशियम से ज्यादा sodium, potassium, rubidium, caesium and हाँ सीजियम, फ्रांशियम का हम अध्ययन अक्सर नहीं करते यहाँ पे, क्योंकि वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो वह रेडियो एक्टिविटी के अंदर अध्ययन करते हैं, इसलिए आपने देखा होगा कि उस जगह पर पूरी लिस्ट जो है ब्लैंक था। अब देखिए लिथियम के बारे में बात कर दूं कि लिथियम का सबसे कम होना चाहिए, लेकिन एक्चुअली इसकी सबसे ज्यादा होती है। लिथियम लास्ट में आएगा, तो लिथियम अपवाद लिखा गया, अपवाद ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर अपचायक क्षमता बढ़ती है, लेकिन लिथियम की अपचायक क्षमता जो सबसे कम होनी चाहिए जबकि उसकी जगह सबसे ज्यादा है, क्यों? ये आपके लिए क्वेश्चन बन गया। कारण इसकी मानक अपचयन विभव, हमने रेडॉक्स पढ़ा है तो वहां पर हमने पढ़ा है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज या मानक अपचयन विभव आपको याद आ रहा होगा मानक अपचयन विभव का, तो क्या पढ़े हैं आपने? वे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, जिसको क्या कहते हैं आप लोग, विद्युत रासायनिक श्रेणी। तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में आपने देखा होगा कि सबसे कम ई नॉट की वैल्यू होती है इसकी, यानी कि मानक अपचयन विभव का मान सबसे निगेटिव होता है। किसकी? लिथियम की। यानी कि वहां पर ये प्रबलतम निगेटिव इलेक्ट्रोड बनाने की क्षमता रखती है। यही कारण है कि इसकी अपचायक प्रवृत्ति सबसे अधिक होती है। ये याद रखिएगा, मैंने इसके कारण लिख दिए हैं। तो क्षार धातुओं में लिथियम अप-, लिथियम एक अपवाद है जिसका आयनन एंथैल्पी का मान उच्च होते हुए भी, आयनन एंथैल्पी का मान तो बहुत ज्यादा है, लेकिन अपचायक क्षमता सबसे अधिक है। अपवाद हो गया, अपचायक क्षमता अधिक है। अपचायक क्षमता इलेक्ट्रॉन दान करके ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन बनाने की क्षमता, क्योंकि इनके मानक अपचयन विभव का मान सबसे कम है। निगेटिव सबसे अधिक ऋणात्मक है, मतलब निगेटिव है, यानी कि सबसे कम है। यही कारण पूरी प्रकृति में सबसे कम किसका है? इन्हीं का है। इलेक्ट्रॉन दान करने, मतलब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है, मानक इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निगेटिव होता है, यही एक कारण। तो ये रेडॉक्स में आपने पढ़ा है, आप एक बार रेडॉक्स उसमें जाकर के एक बार देख सकते हैं। विद्युत रासायनिक श्रेणी पढ़े हो ना, लीना के काना मांगे, ली पहले आ गया, तो ये एक बात ध्यान रखिएगा। अब चलो जल योजन ऊर्जा की बात करते हैं। जल योजन ऊर्जा, धातु आयन का जलीय माध्यम में जल के अणुओं के साथ संघनन को जल योजन कहते हैं। इस प्रक्रिया में उत्सर्जित ऊर्जा को जल योजन ऊर्जा कहते हैं। ध्यान रखिएगा, धातु आयन का माध्यम में, जलीय माध्यम में जल के अणुओं का, देखो लिथियम है, ये लीजिए लिथियम आयन है, और इनके साथ जल के अणु हैं। मैं जल के अणुओं को कुछ इस तरह से लिख रहा हूं। ये लिथियम के साथ, अब लिथियम पॉजिटिव है तो ये हम ऐसे लिखे हैं ना, इसको ऐसे शब्द में, तो जल के अणुएं इसके ऊपर इस तरह से आकर के जुड़ने लगती है और कई लेयर में जुड़ने लगती है। इस तरह से एक पूरा गुच्छा बना लेता है, एक इस तरह से एक गुच्छा बना लेता है। तो इस तरह से लिथियम आयन के साथ क्या आ जाता है, जल की अणुएं आकर के जुड़ जाती हैं। तो इस तरह जुड़ने को कहते हैं जलयोजन। और जब ऐसा होता है तो इस घटना को कहते हैं, इससे जो ऊर्जा उत्सर्जित होती है या मुक्त होती है, उस ऊर्जा को जलयोजन ऊर्जा कहते हैं। हम ये देखेंगे जलयोजन की मात्रा जो है आकार पर निर्भर करता है, आयन के आकार पर निर्भर करता है। तो जलयोजन की मात्रा, आयन का आकार। आयन का आकार जितना छोटा होगा जल योजन की मात्रा उतनी अधिक होगी। लिथियम का आकार छोटा है तो उसके जल योजन, जल योजित आयन का आकार जो है वो बड़ा होगा। यही बात लिखा गया है, जल योजन की मात्रा सबसे ज्यादा किसमें होगी? लिथियम में होगी। तो जल योजित आयन जो है बड़ा होगा, लिथियम का परमाणु आकार छोटा है फिर भी उसका जल योजित होने के बाद जो आकार बनेगा वो बड़ा होगा। यही कारण है कि विद्युत चालक, अच्छा, और इसी तरह से सोडियम का छोटा, पोटेशियम का और छोटा होते जाएगा, तो सोडियम में कम, अ, पानी के अणु जुड़ेंगे। और यही कारण है कि विद्युत चालकता पर भी प्रभाव पड़ता है। विद्युत चालकता, तो चालकता लिथियम आयन का आकार जो है, जलयोजित आयन का आकार छोटा हो, बड़ा होगा, तो इसकी विद्युत चालकता कम होगी। इसी तरह सोडियम के लिए ज्यादा होगा, इसी तरह से पोटेशियम के लिए और ज्यादा होगा। जबकि ऐसा लग रहा है कि सोडियम लिथियम जो है छोटा है, ये बड़ा है, ये बड़ा है, तो चालकता कम होती जाएगी। आकार बेटा, चालकता जो है आकार पर निर्भर करता है। आकार, आकार जितना छोटा होगा, आकार जितना आकार बड़ा होगा तो चल, चालकता कम होगा, छोटा होगा तो ज्यादा होगा। तो ये सो लिथियम की तुलना में बड़ा है, तो आप सोच रहे हो कि इसका ये कम चालक है, ये ज्यादा चालक है, लेकिन उल्टा ये होता है कि लिथियम जो होता है पानी जोड़ लेता है अपने से, जलयोजित हो जाता है, सो आकार इसका बड़ा हो जाता है, सो चालकता इसकी कम होगी, इसकी ज्यादा होगी, इसकी ज्यादा होगी, इस तरह से चालकता बढ़ती जाती है, चालकता बड़ी होती है जलयोजित होने की वजह से। यानी विलयन की चालकता जो है lithium chloride, sodium chloride, potassium chloride, इस तरह से अगर बात करूं तो किसकी विद्युत चालकता ज्यादा होगी, किस जलीय विलयन की ज्यादा होगी, तो होगी क्या, लिथियम का आयनिक आकार बड़ा हो जाता है, यानी जल योजित आयन का आकार बड़ा हो जाता है, इस वजह से उसकी क्रिया, उसकी चालकता कम होगी। ये भी आपको आगे पढ़ने को मिलता है। ज्वाला रंग, ज्वाला रंग इसको अगर नीले रंग की जलती हुई बुनसन बर्नर पर इसके लवण को ले जाए, lithium chloride, sodium chloride, potassium chloride, यानी इसके लवण को, तो वो एक अलग तरह का रंग देता है। देखें यहां पर कैसे लिथियम जो चमकीला लाल, किरमिजी लाल बोलते हैं, क्रिसमस रेड, सोडियम सुनहरा पीला देता है, पोटेशियम हल्का बैंगनी देता है, रुबिडियम बजामुनी रंग देता है और सीजियम बैंगनी देता है। इसको आपको याद रखना पड़ेगा, लाल, पीला, बैंगनी, जामुनी, बैंगनी।
ये याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट क्लास में पूछूंगा किसका रंग कौन सा है। लिथियम लाल, सोडियम पीला, पोटेशियम हल्का बैंगनी, रुबिडियम जामुनी और ये है बैंगनी। अब इसमें ध्यान रखना ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि देखिए होता क्या है, इस धातु की आयनन ऊर्जा कम होता है, तो जब इसको गर्म किया जाता है ज्वाला पर, है ना, बुनसन बर्नर की जो नीली रंग की, हल्की नीली रंग की जो ज्वाला होती है, आपके घर में गैस चूल्हा होता है उसमें से निकलने वाली जो ज्वाला होती है उसी वैसे ही ज्वाला है, उस ज्वाला पर हम इस धातु को हम रखते हैं, धातु के कोई लवण को हम रखते हैं। आपने कभी देखा होगा कि भाई नमक छिड़क देते हैं कभी, या नमक गिर जाता है ज्वाला पर, तो आपने देखा होगा चच चच कर जलती है और उसमें से रंग आता है, पीले रंग का रंग आता है। कभी कभी कुछ और रंग आ जाते हैं, इसके दूसरे भी रीजन होते हैं। तो ये जो रंग आता है वो क्या है, तो क्यों आता है, क्योंकि अंतिम कोश का जो इलेक्ट्रॉन है, चूंकि आयनन ऊर्जा इसकी कम है, नाभिक से आकर्षण कम है, तो इस तापमान पर यह इलेक्ट्रॉन उत्तेजित हो जाता है कुछ उच्च ऊर्जा स्तर में। अब जब ये वहां पर रुक करके, मतलब उत्तेजित होगा, ऊर्जा लेकर के, ऊर्जा लेकर के उत्तेजित हो जाती है, लेकिन अपनी पुनः जगह पर जब वापस आता है तो कुछ विकिरण मुक्त करती है, और ये विकिरण में एक निश्चित रंग होता है, एक प्रकाश होती है, एक रंगीन प्रकाश होता है, तो वही रंगीन प्रकाश हमें दिखाई देता है। ये उसकी जानकारी है आपको। उत्तेजित इलेक्ट्रॉन पुनः जब अपनी जगह पे आती है तो एक प्रकाश के रूप में ऊर्जा उत्सर्जित करती है जो एक निश्चित रंग में होता है। बेटा पूरी चीजें आपको मिल जाएंगी इसमें। प्रकाश विद्युत प्रभाव, धातु की सतह, इसकी आयनन ऊर्जा कम होता है, आपको पता है, इसके इलेक्ट्रॉन आसानी से मुक्त हो सकते हैं क्योंकि इसका परमाणु आकार बड़ा होता है इस वर्ग के तत्वों पर। तब इस पर प्रकाश पड़ती है, प्रकाश पड़ती है तो प्रकाश पड़ने पर इनके जो संयोजी कोश का जो इलेक्ट्रॉन है वो इस धातु की सतह से, धातु की सतह से रिलीज हो जाता है, मुक्त हो जाता है। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो यह भाग पॉजिटिव हो जाएगा। इसके आसपास कोई दूसरा हमने धातु का प्लेट रखा है, धातु का प्लेट रखा है, तो वो प्लेट क्या हो जाए, उस इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा, सो ये नेगेटिव हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए कि दो धातुएं, एक जो क्षारी धातु है और दूसरा कोई दूसरा धातु, दोनों धातुओं को एक दूसरे के मध्य रख दिया जाएगा कुछ प्लेट बना करके। तो हम देख रहे हैं, देख रहे हैं कि जब इस पर धातु प्रकाश टकराती है तो इसके इलेक्ट्रॉन तो उत्तेजित हो जाते हैं और वो निकल करके दूसरे प्लेट में चले जाते हैं। इस पर भी प्रकाश पड़ रहा है लेकिन ये इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित नहीं कर सकते हैं। सो इलेक्ट्रॉन आ रहा है उसको ग्रहण तो कर सकता है। सो इस तरह से ये एक पूरा सेल बन गया, यानी विद्युत उत्पन्न करने वाला एक सेल बन गया, सोलार सेल बन गया। इसको देखो, अब मैं आपको बताना चाहूंगा प्रकाश विद्युत प्रभाव का मतलब क्या होता है। धातु पर प्रकाश डालने पर उसकी सतह का इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाती है, इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव का उपयोग प्रकाश, प्रकाश विद्युत सेल बनाने में किया जाता है। अब मैं आपको बता दूं, लिथियम का परमाणु आकार छोटा होता है तो ये प्रकाश विद्युत सेलों के निर्माण में काम नहीं आएगा। तो सोडियम का भी थोड़ा बहुत ये भी काम नहीं आएगा, लेकिन पोटेशियम की बात करें, रुबिडियम की बात करें, सीजियम की बात करें तो ये बहुत अच्छा, तो सबसे अच्छा तो आपके लिए सीजियम ही होगा। तो सीजियम पर प्रकाश पड़ते ही आसानी से उत्तेजित हो जाएगा क्योंकि इसका आयनन ऊर्जा कम है, आयनन विभव कम है। तो मुझे लगता है कि आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि आयनन विभव का कम होना, ये लिखा हुआ दृश्य, ठीक है। तो आपने देखा कि प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉन उत्तेजित उत्सर्जित होते हैं जिससे वो धनावेशित प्लेट बन जाता है। हमने देखा कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है। मुझे लगता है कि ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ज्यादा लंबा तो नहीं खींच सकते क्लास। अब देखिए, छोटी सी बात आपको बताना चाहूंगा कि हमने जो पढ़ा है आज पढ़ा S-ब्लॉक तत्व क्या है, प्रथम वर्ग के तत्वों के असामान्य व्यवहार का कारण क्या है, विकर्ण संबंध, उपलब्धता, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और धातुओं के भौतिक गुण। और हम क्विज देखते हैं। अब पहला प्रश्न आपके सामने है, इनका जवाब दीजिए। क्षारीय धातु प्रदर्शित करती है क्या? पहला है केवल प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था, दूसरा माइनस वन ऑक्सीकरण अवस्था, सी है प्लस वन व प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था और डी है माइनस वन व माइनस टू ऑक्सीकरण अवस्था। जल्दी फटाफट, एकदम छोटा क्वेश्चन, सरल क्वेश्चन। क्षारीय धातु कौन सा ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती है? ठीक है, ओके, तो इसका उत्तर होगा, हाँ जी, आंसर चेक, ओके, ठीक है, तो ये होगा प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था, पहला ऑप्शन राइट है, बिल्कुल आसान है ना, क्षारीय धातु। अब देखिए दूसरी बात है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये है वाला तत्व हो देता है क्या? अम्लीय ऑक्साइड, क्षारीय ऑक्साइड, उभयधर्मी ऑक्साइड और उदासीन ऑक्साइड। क्या ऑक्साइड देगा? अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये है, इसका मतलब है क्षारीय धातुएं हैं, तो क्षारीय धातुएं तो क्षारीय ऑक्साइड देगा, बिल्कुल आंसर राइट है, तो इसका बी ऑप्शन राइट है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है, क्षारीय धातुओं के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? जल्दी करें। ए लिथियम प्रबलतम अपचायक है, बी एन ए उभयधर्मी प्रवृत्ति का होता है। कौन सा गलत है बोला ना, ध्यान रखना इस बात पे। एन ए उभयधर्मी प्रवृत्ति का होता है, सी लिथियम बहुत छोटा होता है और डी लिखा हुआ है सभी क्षार धातुएं द्रव अमोनिया में नीला विलयन देता है।
बिल्कुल जवाब एकदम आसान है। गलत कथन कौन सा है? यहां पर सोडियम को उभयधर्मी कहा है। सोडियम हमेशा याद रखना, उभयधर्मी का मतलब होता है अम्लीय और क्षारीय दोनों गुण देना, लेकिन ये ओनली क्षारीय गुण प्रदर्शित करती है, इसलिए ये उभयधर्मी नहीं है, याद रखिए। आगे चलें, अगला प्रश्न है हमारे पास कि क्षारीय धातुओं के अपचायक गुणों का सही क्रम क्या होगा? अपचायक गुणों का सही क्रम देखिए, अभी बताया था मैंने अपचायक गुणों के बारे में। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से, अपचायक गुणों का सही क्रम क्या होगा? आपको पता है कि वर्ग में नीचे आने पर आसानी से इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता होती है, तो अपचायक गुण नीचे की ओर बढ़ता है। लेकिन लिथियम एक ऐसा तत्व है जिसके अपचायक गुण सबसे ज्यादा होते हैं, तो इसलिए अब आपको जवाब मिल गया होगा। आंसर कौन सा होगा आपका? ए का ए ही आंसर होगा। नीचे पर आने पर बढ़ते जाता है, लेकिन लिथियम का अपवाद स्वरूप ये क्या होगा? ज्यादा होगा। ये एक चीज है जो छोटी-छोटी बातें जो आपके दिमाग में रखना है। नॉर्मली बच्चा किस चीज को लिखेगा, इसमें क्रम नहीं दिया, चलिए ठीक है। तो हमने आज देखा S-ब्लॉक तत्व, प्रथम तत्व, अब सामान्य व्यवहार, विकर्ण संबंध, उपलब्धता, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, क्षार धातुओं के भौतिक गुण, और हम देखेंगे, देखें क्विज। अब कुछ हम आपको होमवर्क दे रहे हैं, इन होमवर्क को आप बनाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। और साथ में हम कहेंगे कि अब हम अगले चरण में जा सकते हैं, अगले स्टेप में जा सकते हैं। तो आप पढ़ के रखिए क्षार धातुओं के रासायनिक गुण, मैं अगली क्लास में लेने वाला हूं S-ब्लॉक तत्व का लेक्चर नंबर 2। तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करता हूं। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।